Hello everyone, welcome to Utkarsh classes. मैं आपके लिए लेके आया हूं एक छोटा सा वीडियो जिसके अंदर हाईली डिमांडेड एक जो क्वेश्चन है उसका आंसर मैं एक साथ ही देने वाला हूं। आप सभी लोगों ने क्लैट की जो ऑफिशियल मार्कशीट है, जो सेकंड टाइम वाली मार्कशीट है, उससे अपने मार्क्स को देख लिया होगा, उसके बाद में अपने मार्क्स पता कर लिए होंगे। अब लगातार ये कमेंट्स आ रहे हैं या फिर कॉल्स आ रहे हैं, बच्चे पूछ रहे हैं कि मेरे इतने मार्क्स आए हैं, मुझे कौन सा एनएलयू मिल सकता है। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि अभी क्या होगा। तीन तारीख को एग्जाम हुआ, चार तारीख को मॉर्निंग में एक आंसर की आई थी जो कि गलत थी, उसके बाद में रात को भी एक आंसर की आई, वो वाली लगभग ठीक है, बट उसके अंदर भी ऑब्जेक्शंस हैं, हालांकि ऑब्जेक्शंस अभी चलेंगे। अब क्या करना है, आगे क्या क्या होने वाला है। दस तारीख को आपकी रैंक आ जाएगी, आपका जो रिजल्ट है वो दस तारीख को आ जाएगा, टेंथ दिसंबर। उसके अलावा बारह तारीख से, ट्वेल्थ दिसंबर से आपका एडमिशन प्रोसेस, जिसे कि काउंसलिंग कहा जाता है, एडमिशन प्रोसेस जिसे कि काउंसलिंग कहा जाता है, वो शुरू हो जाएगा। तो ज्यादा दिन नहीं बचे हैं, बट फिर भी एक क्यूरियोसिटी रहती है मन में, तो एक शॉर्ट वीडियो आपके लिए, आपको ये बताने के लिए कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। पहले आप जान लें कि ये मार्क्स एकदम फिक्स नहीं है। कारण क्या है, सभी लोगों के नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपने कितने अटेम्प्ट किए हैं, नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने हैं, participating institution, number of seats और डिफिकल्टी लेवल ऑफ एग्जाम, इसके ऊपर बेस पे बनता है। उसके अलावा आप अपनी प्रेफरेंस देते हैं, आप अपनी प्रेफरेंस दे, देते हैं, आपकी अपनी कैटेगरी होती है, ठीक है, इन सब के ऊपर भी डिपेंड करता है, इन सब के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपके मार्क्स कितने हैं और आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, आपकी डोमिसाइल कहाँ की है, आप कौन सी कैटेगरी में फॉल करते हैं, बहुत सारे फैक्टर यहाँ पे काम करते हैं, ठीक है। बट एक बार मोटा मोटी आइडिया हम लोग मैक्सिमम कॉलेजेस का ले लेते हैं। बात करते हैं एनएलएस बैंगलोर की, National Law School of India University. यहां पे अगर जनरल की कट ऑफ की बात करें, अच्छा डिस्क्लेमर है, ये एकदम ऐसा होगा ही होगा नहीं, हमने जितने भी क्या कहते हैं हजार पंद्रह सौ बच्चों से बात की है जो हमारे टच में है, उनसे ये पता पड़ रहा है कि ऑन एन एवरेज इतना हो सकता है। चलिए, अगर आपके इक्यानवे तक या फिर उन्यासी तक है तो फिर आपको बैंगलोर मिल सकता है। हैदराबाद नालसार की बात करें तो छियासी सत्तासी पे मिल जाएगा। एनएल आईयू भोपाल की कट ऑफ जो है तिरासी से पचासी तक जा सकती है। ठीक ऐसे ही एनयूजेएस कोलकाता, एनएलयू जोधपुर, रायपुर, गांधीनगर, गांधीनगर सिलवासा, लखनऊ, पंजाब, मतलब जो आपका पटियाला में गांधीनगर, पटियाला में एनएलयू है वो सीएनएलयू हो गया, कोची, ओडिशा, रांची, आसाम, मुंबई, एचपीएनएलयू। देखिए मुंबई का अचानक से यहां पे ऊपर आ गया, क्यों? क्योंकि प्रेफरेंस के अंदर मुंबई को बाकी बच्चे काफी ऊपर रखते हैं, ठीक है।
अगरतला, नागपुर, डीएसएनएलयू जो जबलपुर वाला है, इस तरह से आपकी कट ऑफ जो है जा सकती है। बाकी भी हम लोगों ने देखा है, हम लोगों ने जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और पीडब्ल्यूडी, इन हमारी छह कैटेगरीज के अंदर हम लोगों ने इसे दे रखा है। एक बार ना आप इसको, मैं फोर के करवा रहा हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं साइड में हो रहा हूं। ये फर्स्ट पेज है आपका, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आप देखेंगे कि यहाँ पे एस सी एस टी जो इनके कट ऑफ है ये काफी कम जा रहे हैं। उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि यहाँ पे आपको स्टेट के रिजर्वेशन भी देखने को मिलते हैं। ये आपके सेकंड पेज है, इसका भी आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें, और ये आपके लिए थर्ड पेज हो गया, ठीक है। इसी टाइप से अब यहां पे देखिए, जनरल के अलावा SC category, ST category, OBC, EWS, PWD मतलब पर्सन विद डिसेबिलिटी, इनको भी ध्यान में रखेंगे। बहुत सारे फैक्टर है, कौन सी कैटेगरी है, कौन सा प्रेफरेंस है आपका, ये सारी चीजें आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए इसी को एक बार देख लीजिए, आपके मार्क्स कहां पे आ रहे हैं और आपको काफी हद तक आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग AILET की अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। AILET की स्ट्रेटजी वाली वीडियो डाल चुका हूं मैं, I hope उसी हिसाब से तैयारी कर रहे होंगे आप। AILET के एग्जाम के अंदर भी सेंटर्स पे हम आपसे मिलेंगे, खास करके जयपुर, जोधपुर और लखनऊ। फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।